हेलो फ्रेंड्स, यदि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि नॉर्मल डिलीवरी के बाद आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो मैं Dr Sushila Saini gynaecologist and obstetrician आज आपको यही बताने आई हूँ कि नॉर्मल डिलीवरी के बाद खाने में क्या ध्यान रखना चाहिए और क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। जब भी आपकी डिलीवरी नॉर्मल तरीके से होती है तो उसमें एक नीचे की तरफ कट लगता है, जिसको एपिजियोटमी कहते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा उठने बैठने की दिक्कत रहती है, थोड़ा चलने में भी दिक्कत रहती है। तो इसकी वजह से और टाँकों में जो सूजन रहती है उसकी वजह से लैट्रिन पास करने में भी दिक्कत रहती है। बाकी पेट पर किसी प्रकार का चीरा नहीं लगता, जैसे कि ऑपरेशन के अंदर होता है तो ऊपर से पेट आपका बिल्कुल ठीक होता है, पेट के अंदर कोई हैंडलिंग नहीं होती है। तो इसलिए नॉर्मल डिलीवरी के बाद जनरली खाने पीने का कोई परहेज़ नहीं बताया जाता। तो जो भी आपके रूटीन ट्रेडिशंस हैं जिसमें कि आपको जो भी खाना आपके घर वाले देते हैं वो आप सारा खाना खा सकती हैं, कोई परहेज़ नहीं होता डिलीवरी के बाद। ऑपरेशन के बाद थोड़ा परहेज़ बताया जाता है। तो ऑपरेशन के बाद क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए उसका एक हमने सेपरेट वीडियो बनाया है, वो आप ज़रूर हमारे चैनल पे विजिट कर सकती हैं। नॉर्मल डिलीवरी के बाद रूटीनली अपने को फीडिंग भी करानी होती है बच्चे को। तो जब भी आप बच्चे को फीड कराते हैं तो नॉर्मल डाइट में 600 किलो कैलोरीज और ऐड करनी होती है। अब जो नॉर्मल डाइट आप लेती हैं तो उसमें आप नॉर्मली हमारी तरफ से कोई परहेज़ नहीं बताया जाता, यानी कि आप सब कुछ खा सकती हैं, यानी कि आप रोटी खा सकती हैं, सब्ज़ी, दूध, दही, छाछ और नॉर्मल मात्रा में घी आप खा सकती हैं, तेल आप ले सकती हैं जितना कि सब्ज़ी के अंदर चाहिए। इसके अलावा ड्राई फ्रूट्स ले सकती हैं, फ्रूट्स ले सकती हैं, पनीर ले सकती हैं, अंडे वगैरह अगर आप खाती हो तो वो ले सकती हैं। और अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप अगर चिकन या मछली ये खाते हैं तो ये भी आप खा सकते हैं आराम से, क्योंकि पेट के अंदर कोई हैंडलिंग नहीं होती है तो इजीली आप सारा खाना डाइजेस्टेबल होता है, आराम से आप खा सकती हैं। खाना खाने के साथ ही हम आपको पानी पीने की सलाह भी देते हैं। कहीं कहीं ये ट्रेडिशन होता है कि पानी कम पीना चाहिए नहीं तो पेट का फूल जाएगा, तो ऐसा नहीं है। आप जितना पानी पियेंगे उतना ही आपका डाइजेशन बेटर रहेगा। और सब्जियां आप खूब सारी खाइए ताकि आपको फाइबर मिल जाए, मिनरल्स और विटामिन मिल जाए, ताकि कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं हो, क्रैम्प्स की समस्या नहीं हो, मसल एक ना हो, यानी कि मसल्स में पेन ना हो। और साथ ही साथ विटामिन डी के लिए आपको दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें ज़रूर लेनी चाहिए। और डिलीवरी के बाद जनरली आपको धूप में बैठने के लिए जल्दी से अलाउ नहीं किया जाता कि हवा लग जाएगी या बंद कमरे में रखा जाता है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। जब भी आप खाना खाती हैं तो बाहर घूमने ज़रूर जाइए, सुबह और शाम आप धूप में ज़रूर बैठिए ताकि विटामिन डी आपको प्रॉपर मिल सके। विटामिन डी मिलने से आप जो कैल्शियम खाती हैं उसका भी यूटिलाइजेशन प्रॉपर हो पाता है। प्रोटीन के लिए आप पनीर ले सकती हैं, चीज़ ले सकती हैं, दालें आप जितनी भी हैं वो खा सकती हैं। आप हो सकता है कि उसमें थोड़ा मसाला कम डाल लें, बॉईल करके दाल का पानी टाइप में ले लीजिए, या फिर आप सब्जियां वाली खिचड़ी बना लीजिए जिसमें कि दाल और सब्जियां सारी एक साथ आ जाती हैं।
दलिया भी जो आप लेती हैं उसमें भी आप सब्जियां डालकर बना सकती हैं। मसाला भले ही कम डाल लीजिए। नमक खाने की कोई परहेज़ नहीं होता, ना ऑपरेशन वाली डिलीवरी में ना नॉर्मल डिलीवरी में किसी प्रकार का। आराम से अपना जितना आपको नमक चाहिए वो आप खा सकती हैं। फ्रूट्स के साथ आप ड्राई फ्रूट्स भी साथ में ले सकते हैं, जिससे कि आपको एनर्जी अच्छे से मिल जाए। और जितना भी लिक्विड चीज़ें आप लेती हैं तो उसमें ब्रेस्ट मिल्क सिक्रेशन में आसानी होती है, यानी पानी के साथ आप जूस है, सूप है, फ्रूट्स हैं, ये सब आप लेते रहिए ताकि शरीर में डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी ना हो। अगर आपको लगता है कि कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो आप रोटी में या दही में अजवाइन डाल के आप ले सकती हैं, या ज़्यादा दिक्कत है तो आप डॉक्टर से भी बात कर सकती हैं, तो डॉक्टर आपको दवाई भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो अगर आप पानी पीते रहते हैं, फाइबर्स आप बराबर लेते हैं, यानी कि आप सब्जियां लेती हैं, तो जनरली कॉन्स्टिपेशन की समस्या आपको नहीं होगी। और अगर आप मॉर्निंग में वॉक थोड़ा करती रहेंगी, थोड़ा घूमते फिरते रहेंगे, तो आपका खाना भी डाइजेस्ट बराबर होगा, तो भूख भी आपको बराबर लगेगी। और हर दो घंटे में आप कुछ ना कुछ खा लीजिए, क्योंकि आपको हर दो घंटे, डेढ़ से दो घंटे में अपने बच्चे को फीड भी कराना ज़रूरी है। तो फीडिंग के लिए आपके पास एनर्जी होना ज़रूरी है। यदि आप अपना डाइट पूरा नहीं करेंगी तो बच्चे को भी डाइट पूरा नहीं मिलेगा, इसलिए आप अपना ध्यान ज़रूर रखिए ताकि बच्चे का भी ग्रोथ बराबर हो सके। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।